बुद्धिज्म की वीडियो में बात हुई थी bimbisara की। आखिर कौन था ये आदमी और कैसे इसने पूरे भारतवर्ष पर अपना राज स्थापित किया? तो आइए शुरू करेंगे next chapter, territorial state and the rise of Magadha. तो दोस्तों, आयरन का इस्तेमाल शुरू हो गया। वह एक इंपॉर्टेंट मेटल था। इसे यूज किया जाता प्लो बनाने के लिए और एक्स बनाने के लिए। दोनों ही औजारों से एग्रीकल्चर की प्रोडक्शन इंक्रीज हो गई। कॉमन मैन की फूड रिक्वायरमेंट पूरी हो गई और सरप्लस फूड उस समय में किंग को दे दिया जाता। फिर वह फूड यूज होता था मिलिट्री और लैंड एक्सपेंशन के लिए। लेबर फोर्सेस को फूड देकर खाली जगह को रहने के लिए साफ करवाया जाता। अब धीरे-धीरे लोगों ने अपनी जमीन से प्यार करना शुरू कर दिया। इसी कारण अब जना की वैल्यू डिक्रीज हो गई और जनपदा यानी कि क्लैन की जमीन, उसकी वैल्यू इंक्रीज हो गई। तीन टेक्स्ट के बेसिस के ऊपर हम डिस्कस करेंगे कि कौन से इलाके जनपदा थे और कौन से महाजनपदास। तो दोस्तों, फर्स्ट वन है पन्नी जी की किताब। वह बताते हैं कि south eastern central Asia, Afghanistan और नदर्न एंड सेंट्रल इंडिया में 40 जनपदा थे 450 बीसी के आसपास। फिर इन्हीं 40 जनपदा से 9 महाजनपदास फॉर्म हो गए। सेकंड वन है पल्ली टेक्स्ट, उनमें 16 महाजनपदास की बात की गई है। थर्ड वन है गौतम बुद्ध की टेक्स्ट, जिसमें वह महाजनपदास के लोकेशन की बात करते हैं। उनके हिसाब से यह upper and mid Gangetic plain में अरोज हुए थे। अगर इन तीनों के कॉमन फीचर से देखें तो पता चला उस समय के मोस्ट पावरफुल महाजनपदास थे मगध, कोशला, वत्स और अवंती। एक और पावरफुल महाजनपदा था अंगा, जिसे मगध ने ऑक्यूपाई कर लिया। एरिया की बात करें तो मगध आज के पटना, गया और शहबाद इलाके में स्थित है। इसकी अर्लीस्ट कैपिटल थी राजगीर और बाद में बन गई पाटलिपुत्र। दूसरी है लिच्छवी, जहां से दोस्तों वर्धमान महावीर जी की मदर थी। वहां के किंग थे चिताका। इसकी कैपिटल थी वैशाली, जो कि एक विलेज बसराह से जुड़ी हुई है।
थर्ड है काशी, जिसकी कैपिटल थी वाराणसी। ये एक इंपॉर्टेंट पावरफुल स्टेट थी जिसको कौशला ने मसल दिया था। कौशला लास्ट वन है, इसका एरिया ईस्टर्न यूपी में था और इसकी कैपिटल थी श्रावस्ती। इसकी मोस्ट इंपॉर्टेंट सिटी की बात करें तो वह है अयोध्या, जो कि रामायण के साथ जुड़ी हुई है। इसी कौशला के तहत दोस्तों आती थी कपिला वस्तु, जिसकी कैपिटल थी बस्ती। इसकी पहचान गौतम बुद्ध जी के फादर के साथ जुड़ी हुई है, जिनका नाम पिपराहवा था। यह बात हमें अशोकन इंस्क्रिप्शन में भी देखने को मिलती है। वेस्टर्न यूपी में रहते थे कुरुस और पंचला, परंतु महाभारत के युद्ध के बाद हमें इनकी कोई भी पावर देखने को नहीं मिली। दोस्तों इतनी सारी स्टेट्स, वो भी एक ही समय सिक्स्थ बीसी सेंचुरी में, तो इससे ये अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि आगे क्या होगा। जी हाँ, लड़ाई का सिलसिला शुरू हो गया। टेरिटरी की चाहत में लोगों के बीच आपसी कन्फ्लिक्ट हुए, तो लड़ाई का नतीजा निकला और मगध उस समय का मोस्ट पावरफुल किंगडम बन गया। इसके नॉर्थ वेस्ट में एक और क्लैन था जिसका नाम था कंबोजा। आइए समझते हैं दोस्तों rise and growth of the most powerful kingdom of that time Magadha को। मगध का आगाज हुआ bimbisara की लीडरशिप के तहत, जो कि हरियाणा का डायनेसिटी का था। ये बुद्धिज्म को फॉलो करता था, परंतु नॉन वायलेंस को नहीं। इसकी फर्स्ट पॉलिसी थी कॉन्क्वर एंड एग्रेशन। सबसे पहले मगध ने अटैक करने का फैसला किया अंगा पर। उसको जीतने के बाद वहां पर उसने अपने बेटे को राज दे दिया, जिसका नाम था अजाता शत्रु। दूसरी नीति जिस पर वह फोकस करता था वह है multiple marriage. Bimbisara alliance form करने के लिए मैरिज परफॉर्म करता। bimbisara की तीन वाइफ्स थी। फर्स्ट वन थी कौशला किंग की डॉटर, सेकंड थी लिच्छवी प्रिंसेस जो कि वैशाली से थी और अजाता शत्रु की रियल मदर थी। थर्ड वन है मद्रा क्लैन की प्रिंसेस जो कि पंजाब से थी। इन तीन मैरिज से उसका अलायंस इंक्रीज हुआ और कंपटीशन डिक्रीज हो गया।
दहेज में पैसों के साथ साथ उसे आसपास के बाकी किंगडम भी मिल गए। दोस्तों, इतना बड़ा किंगडम होने के बावजूद इनका एक मेजर कॉम्पिटिटर था, वह है अवंती, जिसकी कैपिटल थी उज्जैन। पहले फैसला हुआ लड़ाई का, जिसको दोनों राजाओं की तरफ से टाल दिया गया। फिर अवंती का राजा प्रद्योता अफ्लिक्टेड हुआ जॉन्डिस से। bimbisara ने उसकी मदद करने का फैसला किया, पर बदले में वहां पर अपनी अलायंस फॉर्म करने को कहा। तो bimbisara ने अपने रॉयल वैद्य को भेजा और अवंती पर भी अपना राज स्थापित कर लिया। इस तरह से वह सिक्स्थ सेंचुरी का मोस्ट पावरफुल किंग बन गया। ऐसा माना जाता है कि उसके अंडर अस्सी हजार विलेजेस काम करते थे। बुद्धिस्ट क्रॉनिकल्स की माने तो bimbisara ने 42 ईयर तक राज किया, जो कि 544 बीसी से 492 बीसी तक है। bimbisara का अंत उसी के बेटे ने किया राजगद्दी पाने के लिए। bimbisara सिर्फ अलायंसेस से खुश था, परंतु अजातशत्रु को यह पसंद नहीं था। उसके लिए रिश्तों का कोई मायना नहीं था। उसने अपने पिता का अंत कर दिया और अपनी मदर के क्लैन का खात्मा कर दिया। अजातशत्रु ने दो मेजर लड़ाई लड़ी, जिसमें उसने काशी और वैशाली को भी मगध में ऐड कर लिया। अवंती की कोशिश हमेशा मगध पर कब्जा करने की थी, जो अजातशत्रु के समय में भी कायम रही। अजातशत्रु का प्रीडिसेसर था उदयन, जिसने लड़ाई तो नहीं लड़ी परंतु एक फोर्ट का निर्माण किया जो कि पटना में है। इनका क्लैन हिमालय से लेकर छोटे नागपुर प्लेट्यू तक था। उदयन के बाद आई दोस्तों डायनेस्टी ऑफ शिशुनागा, जिन्होंने दो मेजर काम परफॉर्म किए। पहला, अपनी कैपिटल को वैशाली शिफ्ट कर दिया और दूसरा अपनी 100 साल की राइवलरी को खत्म कर दिया, जो कि अवंती किंग के साथ थी। अब अवंती भी मगध का एक पार्ट बन गया। शिशुनागास के बाद राजगीर गया नंदास के पास। ये सबसे पावरफुल रूलर थे मगध के। यही वह लोग हैं दोस्तों जिन्होंने अलेक्जेंडर को इंडिया में इन्वेड करने से रोका। इन्होंने कलिंगा को जीतकर पूरे विश्व में अपने चर्चे करवा लिए।
ये सब महापद्म नंदा के राज में हुआ और इसे एकारत भी नाम दिया, यानी एक ऐसा राजा जिन्होंने सारे राजाओं को हरा दिया। नंदास के पास दोस्तों बहुत वेल्थ थी। कहा जाता है इनके पास दो लाख सोल्जर, साठ हजार घुड़सवार और पाँच से छह हजार हाथी थे। बाद में नंदा डायनेस्टी कमजोर हो गई और उसके बाद पूरे भारतवर्ष में राज हुआ मौर्यन एम्पायर का। अगर दोस्तों एक समरी फॉर्म की जाए तो bimbisara, अजातशत्रु और महापद्म नंदा तीनों ने ही छल और बल से अपने साम्राज्य को उस समय का सबसे महत्वपूर्ण और बड़ा साम्राज्य बना लिया। पर सोचने वाली बात तो ये है दोस्तों कि बाकी किंगडम ऐसा क्यों नहीं कर पाए। तो आइए समझते हैं ऐसे बेनिफिट्स जो सिर्फ और सिर्फ मगधन एम्पायर को थे। पहला है जियोग्राफिकल पोजीशन। दोस्तों इन लोगों के पास बहुत सारी आयरन माइंस का एक्सेस था, जिसके कारण इनके पास सबसे ज़्यादा आयरन था और उसको वह बेहतर और दमदार हथियार बनाने के लिए यूज़ करते थे। सेकंड है कैपिटल ऑफ मगध। इनकी दो मेजर कैपिटल थी। पहली राजगीर, जो कि पांच हिल से सराउंडेड थी और दुश्मनों का इस पर हमला करना नामुमकिन था। दूसरी है पाटलिपुत्र, जो कि गंगा, सोन और गंडक के बीच है। इसको वह कम्युनिकेशन और ट्रांसपोर्टेशन के लिए यूज करते थे। यह चारों तरफ से नदियों से घिरी हुई थी, इसी कारण इसको जल दुर्गा भी बोलते हैं, यानी कि वाटर फोर्ट। थर्ड वन है फर्टाइल एलुवियल सॉइल डिपॉजिट। दोस्तों ये मिड गैंगेटिक प्लेन का और एक बहुत ही फर्टाइल एरिया था, जिसके कारण इनके पास फूड सरप्लस होता था और वह उस फूड को आर्मी मेंटेन करने के लिए यूज करते थे। फोर्थ वन है हैवी रेनफॉल एरिया। इससे भी एग्रीकल्चर को फायदा मिला क्योंकि उन्हें इरिगेशन करने की ज़रूरत नहीं पड़ती थी। फिफ्थ वन है बेस्ट ट्रेडर एंड अर्बनाइजेशन। यहाँ के लोगों के कनेक्शंस काफ़ी यूजफुल थे। वह अपने काम में सर्वश्रेष्ठ थे और लोगों के पास बहुत ज़्यादा वेल्थ थी, जिसके कारण किंग्स को भी काफ़ी ज़्यादा टैक्स मिलता था। सिक्स्थ वन है यूज ऑफ एलिफेंट। दोस्तों आर्यन लोग और अलेक्जेंडर की आर्मी जहां पर रफ्तार के लिए हॉर्स का यूज करती थी, वहीं पर ये लोग हाथी का इस्तेमाल करते थे, जिसके कारण दूसरे लोगों को इनकी नीतियां समझ नहीं आती थी।
नेक्स्ट वन है अनऑर्थोडॉक्स कैरेक्टरिस्टिक्स। यहाँ पर लोग ब्राह्मणिज्म को छोड़कर बुद्धिज्म को अपनाते थे, जिसके कारण वह मोस्ट ऑफ टाइम प्रोडक्टिव कामों में लगाते और वेल्थ क्रिएशन की तरफ ध्यान देते थे। दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में समझेंगे कि किस आदमी ने इस इतने बड़े किंगडम को धूल चटाई और भारत में अपना राज स्थापित किया।